क्या आपको टीवी शो बालिका वधु याद है? शो की पूरी स्टार कास्ट और कहानी हमारे दिलों में घर कर गई। स्टार कास्ट में तोरल रासपुत्रा भी थी, जिन्होंने साल 2013 में आनंदी के किरदार के लिए प्रत्युषा बनर्जी को रिप्लेस किया था। तोरल की माने तो ये रिप्लेसमेंट आसान नहीं था।
हाल ही में उनसे खास बातचीत के दौरान तोरल ने अपने पुराने दिनों को याद करते हुए कहा कि बालिका वधु उनके करियर में टर्निंग पॉइंट था। बातचीत के दौरान उन्होंने प्रत्युषा से जुड़ी कुछ बातें भी शेयर की। बता दें, इन दिनों तोरल शो डोरी में बतौर लीड एक्ट्रेस नजर आ रही है। उन्होंने कहा कि बालिका वधु मेरे करियर में टर्निंग पॉइंट था। इससे पहले मैंने कई शोज किए थे, लेकिन जो एक्सपोजर मुझे बालिका वधु ने दिया वो किसी शो से नहीं मिला। आज भी जब लोग मुझसे मिलते हैं तो वे आनंदी कहकर ही पुकारते हैं। आनंदी के किरदार के लिए प्रत्युषा बनर्जी को रिप्लेस करना आसान नहीं था। हर तरफ से मुझे बहुत ज़्यादा स्ट्रेस और प्रेशर था। ऐसा लग रहा था कि मानो मेरे कंधे पर बंदूक रख दी गई हो। देखिए, उस वक्त प्रत्युषा बहुत पॉपुलर हो चुकी थी और उसको लोग बहुत पसंद करते थे। शो के लिप के बाद जब प्रत्युषा ने अविका गौर को टेक ओवर किया था, तब वो उतना ही लोगों को पसंद आई जितना अविका को लोग पसंद करते थे। ऐसे किरदार को निभाना आसान नहीं होता। शुरुआत में तो मुझे पता भी नहीं था कि मेकर्स मुझे आनंदी के किरदार के लिए ऑडिशन करवा रहे। फाइनल होने के बाद मैं शो के लेखक डायरेक्टर के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वक्त बिताने लगी। सिवाय मेरे पैकअप के बाद सभी एक्टर्स अपने घर निकल जाते थे। आनंदी में किरदार में ढलने के लिए मुझे तकरीबन तीन महीने लग गए थे। शुरुआत में दिक्कत हुई, फिर अच्छा महसूस होने लगा। वक्त के साथ साथ मैं इस किरदार को एंजॉय करने लगी।